नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने अपने YouTube channel uppcl crackers के अंदर। तो दोस्तों, कल हमने transformer के बेसिक क्वेश्चंस किए थे, आज हम transformer में लेवल अप करके क्वेश्चन करेंगे, ठीक है, जिसको कहते हैं कि थोड़े से ट्रिकी क्वेश्चन करेंगे जो कि इंपॉर्टेंट होते हैं। किसके लिए? किसके लिए? इसके लिए, जिसके लिए आप पढ़ रहे हैं, ठीक है, जिसकी वैकेंसी का आप इंतज़ार कर रहे हैं। आज के ऐसे क्वेश्चन होने वाले हैं कि जो <coughs> बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, <coughs> ठीक है, और आपने इनको कॉपी में नोट करना है, ठीक है। जब आप वीडियो देख लेंगे, अलग से मैं प्लेलिस्ट में डाल दूंगा, वहाँ से कॉपी में नोट कर लेना, ठीक है, मशीन्स की बना के प्लेलिस्ट, ठीक है। अब देखिए <coughs> सबसे पहले पहला क्वेश्चन, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बैकबोन क्वेश्चन है मशीन का, ठीक है। ये पूछ रहे हैं डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ क्या होती है transformer ऑयल की। तो डाइलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ transformer ऑयल की कितनी होती है? वो होती है thirty three V, thirty three K V पर एम एम, ठीक है, ऑप्शन आ गया बी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन ना बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं और ये क्वेश्चन थोड़ा सा कंफ्यूजिंग होता है बच्चों के लिए, वो ना पावर और डिस्ट्रीब्यूशन transformer को आपको याद रखना है, ठीक है। जैसे मैक्सिमम एफिशिएंसी डिस्ट्रीब्यूशन transformer की कितनी होती है, ठीक है, ये uppcl में 2014 में भी आया हुआ है क्वेश्चन, ठीक है, 2016 में भी आया था, ठीक है, 2018 में भी आया था, ठीक है, 2019 में भी आया था। देख लो कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। और जो पिछला एग्ज़ाम हुआ है ना दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस की सेकंड भर्ती वाला, ठीक है, उसमें भी आया था ये, किसमें, इजी शिफ्ट वाले में क्वेश्चन, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो डिस्ट्रीब्यूशन transformer की मैक्सिमम एफिशिएंसी होती है 50% ऑफ फुल लोड पे, यानी बी पे, ठीक है। तो याद रखना 50% पे, ठीक है, 50% पे, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। हाँ, अब ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत, इसमें गलती होने के चांसेस हैं, इसको ज़रा ध्यान से पढ़िए। In a transformer following winding has got more cross sectional area, यानी कि transformer की किस वाइंडिंग का क्रॉस सेक्शनल एरिया, एरिया जो होगा वो ज़्यादा होगा। तो याद रखना एलवी वाइंडिंग का एरिया ज़्यादा होता है, ठीक है। क्यों होता है मैं समझाता हूँ। देखिए एरिया हमेशा वहाँ पे ज़्यादा रहेगा, एरिया डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, करंट के, आई के। ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का साइन है बीच में, कॉन्सेप्ट समझा रहा हूँ। यानी कि करंट जिस वाइंडिंग में ज़्यादा होगा उसका एरिया ज़्यादा होगा। ये कंसेप्चुअल क्वेश्चन है और ये आ सकता है पेपर में, ठीक है। करंट जिसका ज़्यादा होगा उसका एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है। अब देखिए लो वोल्टेज वाइंडिंग में, ठीक है, लो वोल्टेज वाइंडिंग में करंट आई हाई होता है, तो अगर करंट हाई हुआ एलवी में, ठीक है, तो ऑब्वियस सी बात है जो एरिया होगा, एरिया होगा वो ऑटोमेटिकली इंक्रीज कर जाएगा। That's why low voltage winding का एरिया ज़्यादा होता है, तो ऑप्शन आएगा ए। ऐसे किया जाता है इन कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन को। ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन था, याद रखना, रट्टा मैं कभी नहीं लगवाता, ठीक है। याद लिख भी दिया आगे मैंने इसको, कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट है, हाँ ये भी एक कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, ठीक है, जिसने लीकेज फ्लक्स की अंडरस्टैंडिंग करी हुई है ना वो इसको ईजिली कर लेगा। ये पूछ रहा है greater the secondary leakage flux, ठीक है, मैंने बोला था ना आज लेवल अप करके दूंगा क्वेश्चंस का। देखिए समझिए इसको, सेकेंडरी लीकेज फ्लक्स जितना ज़्यादा होगा तो क्या होगा, देखिए लीकेज फ्लक्स जब भी बढ़ता है, ठीक है, लीकेज फ्लक्स, फ्लक्स को फाई से डिनोट कर दिया, जब भी बढ़ता है इंक्रीज करता है, ठीक है, तो ईएमएफ डाउन हो जाती है। ये कॉन्सेप्ट याद रखना, ईएमएफ घट जाती है उस, उस वाइंडिंग की जिधर का लीकेज फ्लक्स है, यानी कि कौन सी वाइंडिंग बोली हुई है, सेकेंडरी, तो सेकेंडरी का लीकेज फ्लक्स अगर ग्रेटर होगा, बढ़ेगा, यही पूछा हुआ है ना, तो सेकेंडरी इंड्यूस्ड ईएमएफ कम हो जाएगी, ठीक है, तो आंसर क्या आएगा, ए, ठीक है, तो कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन भी आपको फंसाएगा। अब ये पूछ रहा है, देखो ऐसी मशीन्स में ना uppcl क्या करता है, ऐसे क्वेश्चन डालता है जो ना आप थोड़ा सा सोचने पे मजबूर होते हो, ठीक है, और गलती मतलब डालता बिल्कुल बेसिक ही है, पर ऐसे वाले बेसिक क्वेश्चन डालता है थोड़े घुमावदार से कि ना कंफ्यूजिंग हो जाती है। आप देखो जरा क्वेश्चन पढ़ो, डेल्टा स्टार transformer किस पे काम करता है। अब ऑप्शन है ए बैलेंस लोड पे, बी अनबैलेंस लोड पे, तीसरा balanced as well as unbalanced load पे। तो याद रखना डेल्टा स्टार दोनों पे काम करता है, balanced as well as unbalanced load पे। जो कॉपी में आज नहीं लिखेगा वो uppcl में मात खाएगा और pgcil में भी मात खाएगा, क्योंकि ये क्वेश्चन चुने ही ऐसे हुए हैं, ठीक है, जो होते हैं कंफ्यूजिंग क्वेश्चन। अब देखो ये डेल्टा स्टार वाले में ना अगर कोई बच्चा बैठ गया तो ज़रूर कंफ्यूज होएगा, क्योंकि ऑप्शंस देख लो कैसे सेट है कि बैलेंस लोड है, दूसरे में अनबैलेंस लोड है, तीसरे में बैलेंस। तो याद रखना डेल्टा स्टार जो होता है balanced as well as unbalanced में यूज़ होता है सी, ठीक है, तो याद रखना। हाँ अब आया दोबारा क्वेश्चन बढ़िया वाला, ठीक है, ये बोल रहा है कि इसमें से कौन सा पार्ट जो transformer का होता है ना वो बाहर से दिखाई देता है। अच्छा, जो भी ये इलेक्ट्रिकल कॉन्सेप्ट वाले हैं ना, मतलब मेरे ख्याल शायद ये प्रदीप ही हैं इलेक्ट्रिकल कॉन्सेप्ट वाले, तो यार आप मेरे अच्छे सब्सक्राइबर हो, आप भी ये वीडियो देखा करो, ठीक है। ये एक एम सी क्यूज़ की काफ़ी अच्छे एम सी क्यूज़ हैं और ये लिए गए हैं। अभी मैं पूरे के पूरे ना जब तक पेपर होता है, क्योंकि वैकेंसी मुझे लग रहा है लेट ही आएगी, ठीक है, तो मैं मशीन के 2000, ठीक है, और पावर सिस्टम के 2000 एम सी क्यूज़ करा दूंगा और ऐसी प्रैक्टिस करा दूंगा 2000 जनरेशन, ट्रांसमिशन और डिस्ट्रीब्यूशन को बना के कि फिर ना ईजिली आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो ये कह रहा है which of the following part of the transformer is visible from outside. तो आउटसाइड से जो विजिबल होता है बाहर से, ठीक है, तो बाहर से कौन सा विजिबल होगा, ठीक है। देखो कोर तो होने नहीं वाला, ठीक है, प्राइमरी वाइंडिंग हो नहीं सकती, सेकेंडरी वाइंडिंग हो नहीं सकती, ठीक है, ये तो सब अंदर होते हैं, ठीक है, ये लिख देता हूँ, ये इंटरनल पार्ट्स हैं, ठीक है, ये कौन से पार्ट हैं, इंटरनल, ठीक है, बाहर से कौन सा दिखाई देता है? बाहर से, बाहर से दिखाई देती है बुशिंग। ठीक है, एक स्ट्रक्चर भी बना देता हूँ। ये मान लो transformer है, ये क्या है? transformer है। जो बुशिंग्स होती है ना ऐसे, ये दिखाई देती हैं बाहर से। ठीक है, फिर वाइंडिंग आ रही होती है, तो ये जो बुशिंग्स होती है ना, ये दिखाई देती हैं। तो ये हो गया ये। ठीक है, नेक्स्ट होता है मिनिमम वोल्टेज रेगुलेशन कहाँ पे अकर होती है। सो यहाँ पे क्वेश्चन है मिनिमम वोल्टेज रेगुलेशन कहाँ पे अकर होती है, किस पावर फैक्टर पे होती है। तो मिनिमम वोल्टेज रेगुलेशन जो होती है, ये याद रखना, मिनिमम वोल्टेज रेगुलेशन पूछा हुआ है, तो minimum voltage regulation leading power factor पे होती है। ठीक है, किस पे होती है? लीडिंग पे। ठीक है, याद रखना, मिनिमम किस पे? लीडिंग पे। ठीक है, तो ऑप्शन क्या आ गया? सी। ठीक है, तो आज मज़े आ गए। नेक्स्ट क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये बोल रहा है कि जो डिस्ट्रीब्यूशन transformer होते हैं उनको कैसे डिज़ाइन करना पड़ता है कि आयरन लॉस उसमें मिनिमम हो। ठीक है, ठीक है, क्यों डिज़ाइन करना पड़ता है आयरन लॉस को मिनिमम क्यों रखना पड़ता है इसमें, मतलब इनका कोर ऐसा क्यों डिज़ाइन करना पड़ता है कि इसमें आयरन लॉस मिनिमम होए। उसका कारण ये है क्योंकि ये प्राइमरी जो इनकी होती है वो 24 घंटे एनर्जाइज्ड होती है। क्यों? क्योंकि ये कंज्यूमर से कनेक्ट होता है, कंज्यूमर से कनेक्ट होता है, ये कंज्यूमर कनेक्टेड transformer भी बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन transformer को। ठीक है, तो प्राइमरी एनर्जाइज रहती है 24 फोर आवर्स में, जिसकी वजह से इसके कोर को मिनिमम आयरन लॉस से डिज़ाइन करा जाता है। सो नेक्स्ट है ऑल डे एफिशिएंसी रेशियो होती है आउटपुट बाय इनपुट, किसमें? All day efficiency is the ratio of output by input in kilowatt hour during 24 four hours. ठीक है, डी ऑप्शन याद रखना, ऑल डे एफिशिएंसी भी पूछता है आजकल। हाँ, एक ये ना, ये पुराना है, पुराना और पॉपुलर, पुराना, ठीक है, लेकिन पॉपुलर है। ठीक है, बकल्स रिले किस लिए यूज़ होती है transformer में? तो किस लिए यूज़ होती है? Protection of transformer against all internal faults, तो ए। ठीक है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट, ठीक है, ये पूछ रहा है निम्नलिखित में से, यानी नीचे जितने ऑप्शन हैं उसमें से डिस्ट्रीब्यूशन transformer की कौन सी रेटिंग इंडिया में नहीं पाई जाती। तो देखिए डिस्ट्रीब्यूशन transformer आपको 25 केवीए का भी मिलेगा, तिरसठ का भी मिलेगा, 100 का भी मिलेगा, 135 केवीए नहीं मिलता। ठीक है, तो ऑप्शन आएगा डी, 135 नहीं मिलता, 135 का किसी सबस्टेशन में नहीं होता। ठीक है, ठीक है, तो इसको लिख देना डी ऑप्शन, not पूछा गया है।
ठीक है। <coughs> हाँ, अब आइए पावर transformer वाला। तो ये पूछ रहा है एच एट विच लोडिंग, यानी कि किस लोडिंग में power transformer are design to operate with maximum efficiency, यानी पावर ट्रांसफार्मर्स को मैक्सिमम एफिशिएंसी पे कहाँ पे डिज़ाइन करा जाता है, मतलब किस लोडिंग पे डिज़ाइन करा जाता है। तो सबको पता है पावर transformer की जब बात होती है तो फुल लोड की बात होती है, ठीक है। तो आंसर क्या आएगा, फुल लोड, ऑप्शन बी, ठीक है। नेक्स्ट होता है as compare to power transformer designed flux density is dash in case of distribution transformer, ठीक है। पावर transformer के केस में जो डिज़ाइन फ्लक्स डेंसिटी होती है वो डिस्ट्रीब्यूशन transformer के मुकाबले कम होती है, लोअर, ठीक है। तो ऑप्शन आएगा बी, ठीक है। पावर transformer की फ्लक्स डेंसिटी, ये पी एफ लिख देता हूँ, पावर transformer, पावर transformer की टी एफ की फ्लक्स डेंसिटी लेस होती है डिस्ट्रीब्यूशन transformer से, ठीक है, ये याद रख लेना, ठीक है। तो ऑप्शन क्या आएगा, बी, ठीक है। हाँ, ऐसे ना फुल फॉर्म पे भी क्वेश्चन पूछते हैं, uppcl में फुल फॉर्म भी पूछते हैं, ठीक है। तो ओ एन ए एफ की फुल फॉर्म क्या होती है, O N A F cooling की फुल फॉर्म, हाँ जी कोई बता सकता है, कोई है ऐसा वीर जो ओ एन ए एफ की फुल फॉर्म बता सके, ठीक है। तो ओ ए, ओ ए, ओ एन ए एफ की फुल फॉर्म होती है ऑयल नेचुरल एयर फोर्स्ड। तो कहाँ पे आ रहा है oil natural air forced, option C में, ठीक है। हम्म, ये भी अच्छा क्वेश्चन है। Where is tap changer provided in a transformer, tap changer कहाँ पे प्रोवाइड होता है, एच वी साइड पे, याद रखना, हाई वोल्टेज पे, ठीक है, ठीक है। <clears throat> हाँ जी, अब वीर वाला क्वेश्चन आ गया है, जो बता सकता है कोई वीर। Majority of distribution substation having transformer capacity less than 300 K V A. हाँ जी, 300 के वी ए से कम के जो डिस्ट्रीब्यूशन transformer होते हैं वो कहाँ पे इंस्टॉल्ड होते हैं, इंडोर में होते हैं, आउटडोर में होते हैं, पोल माउंटेड में होते हैं, बताओ, बताइए। हाँ भाई, वीर वाला क्वेश्चन है ये, ठीक है, जैसे आजकल आ रहे हैं। डिस्ट्रीब्यूशन transformer जिसकी कैपेसिटी 300 केवीए से कम होती है वो कहाँ पे इंस्टॉल्ड होता है, बाहर होता है, आउटडोर में, इंडोर में, क्लॉक्स में या पोल माउंटेड में। तो याद रखना 300 केवीए का कम से कम, कम का कैपेसिटेंस पोल माउंटेड सबस्टेशंस में यूज़ होता है, ठीक है, तो याद रखना, ठीक है। चलते हैं।
ये हो गया है, पुराना ही था। अच्छा ये ना कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन पूछ दिया यहाँ पे। ये कह रहा है कि अगर 440 से 220 वाला ट्रांसफार्मर को एसी सप्लाई से डिस्कनेक्ट करके अगर 400 वोल्ट डीसी सप्लाई पे लगा दिया जाए तो क्या चेंज आएगा? ठीक है, 440 बटे दो सौ बीस ट्रांसफार्मर को 400 वोल्ट डीसी पे लगा देंगे तो क्या चेंज आएगा? डीसी पे बर्न हो जाता है, तो ऑप्शन क्या आएगा? बी। ठीक है, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर को कैसे कनेक्ट करते हैं? डेल्टा स्टार में। ठीक है, ऑप्शन क्या आएगा? सी। ठीक है, हाँ, अब देखो आज पैरेलल ऑपरेशन को भी कंसिडर किया गया है। For parallel operation of transformer it is necessary that they should have, तो पैरेलल ऑपरेशन के लिए सबसे नेसेसरी कंडीशन क्या होती है कि पोलैरिटी सेम होनी चाहिए, पोलैरिटी सेम। ठीक है, तो पैरेलल ऑपरेशन के लिए पोलैरिटी सेम, तो आंसर आ गया सी। नेक्स्ट है efficiency of a transformer under heavy load is comparatively low. ठीक है, ज़्यादा लोड पे एफिशिएंसी ट्रांसफार्मर की कम क्यों होती है? क्योंकि लोड जितना ज़्यादा होता है, लोड अगर लोड अगर बढ़ता है कॉपर लॉसेस बढ़ते हैं। ठीक है, तो क्या आएगा? A. Which of the following is smallest, इसमें से सबसे स्मॉलेस्ट कौन सा है? टू के वी ए पाँच सौ हर्ट्ज। अरे मैंने उसको कहा था संडे को आऊँगा। हम्म, भाई की छुट्टी नहीं, इसकी छुट्टी नहीं थी ना। Which of the following is smallest, इसमें से कौन सा स्मॉलेस्ट है बता सकता है कोई? कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है ये, इसके पीछे का कॉन्सेप्ट बताऊंगा, ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, बाकी बाद में करेंगे। ठीक है, ठीक है कि इसमें से स्मॉलेस्ट कौन सा है। देखिए जब भी कभी के वी ए रेटिंग और फ्रीक्वेंसी दे रखी होगी ना, तो स्मॉलेस्ट वो होगा जिसकी फ्रीक्वेंसी सबसे हाईएस्ट होगी। ठीक है, जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी बढ़ती है ना उतना साइज़ घटता है, डिक्रीज़ होता है। ये देखो फ्रीक्वेंसी बढ़ी, साइज़ डिक्रीज़ हुआ। फ्रीक्वेंसी सबसे ज़्यादा किसकी है? 500 हर्ट्ज, तो टू के वी ए पाँच सौ हर्ट्ज होगा इसका आंसर। ठीक है, तो thank you, आज के लिए इतना ही। ठीक है।
एक दो दिन अभी आउट ऑफ स्टेशन रहूँगा, दो दिन बाद आऊँगा मैं, ठीक है। फिर इलेक्ट्रॉनिक्स की क्लास लूँगा मैं थ्योरी, ठीक है, अभी बोल रहा हूँ उसमें सारे मौजूद रहना, ठीक है। और ये एम सी क्यूज़ रिवाइज़ करना, ठीक है। और ट्रांसफार्मर के एम सी क्यूज़ ऐसे ही आते रहेंगे, ठीक है। एक दिन मेजरमेंट्स के भी लाने हैं, ठीक है, सबकी थ्योरी क्लास भी चलेगी। और इलेक्ट्रॉनिक्स के ना मैं पहले डायोड पूरा ख़त्म करा के, अब, अब लगातार क्लासें आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स की होंगी। इलेक्ट्रॉनिक्स में डायोड डुयोड ख़त्म करा के फिर उसके भी एम सी क्यूज़ लेके आऊँगा, ठीक है। Thank you.